ये हमारा सैमसंग का स्प्लिट AC जो कि 1.5 ton का है और लेटेस्ट मॉडल है। आज मैं आप लोगों को unboxing इसका करूंगा, साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा ये कन्वर्टेबल फाइव इन वन मोड का ऑप्शन के बारे में। भाई ये मुझे बहुत कमाल का लगा है, इससे आपका इलेक्ट्रिसिटी जो होता है वो काफ़ी सेव होता है। कैसे सेव होगा अभी आपको इस video में आप लोगों को बताऊंगा unboxing के द्वारा। उससे पहले बॉक्स में कुछ चीज़ें मेंशन किया हुआ है जो आप लोगों को देखना ज़रूरी है, जैसे एम्पियर वगैरह, इसका प्राइस क्या है। नॉर्मली मैं आप लोगों को पहले प्राइस ही बता देता हूँ, उनचालीस हज़ार पाँच सौ बिरानवे रुपया ऑनलाइन प्राइस आपको शो हो जाएगा, ठीक है। बॉक्स हमारा ओपन हो चुका है। सबसे पहले हमें देखने को मिलता है ये रिमोट। इस रिमोट में ये काफ़ी सारा फीचर्स है भाई, इसका पहले मैंने वीडियो भी बना दिया है, बाकी अभी मैं आप लोगों को उसके बारे में बताऊंगा। इस AC के बारे में काफ़ी कमाल कमाल का मुझे लगा। ये मैनुअल है, आप देख सकते हो यहाँ पर H D filter two A swing का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है इस मॉडल में। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा इसमें आर थर्टी टू गैस देखने को मिलता है, जो कि आर चार सौ दस अभी तो नहीं आता है, आर थर्टी टू ही ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पत्ती टाइप का जो लुक और डिज़ाइन कंपनी ने प्रोवाइड किया है ये बहुत ही बढ़िया कर दिया, मतलब इसका लुक को और भी बेटर कर दिया है कंपनी ने, जिससे क्या हो रहा है इसे देखने में हमें और भी सुंदर लग रहा है। यहाँ देख सकते हैं हमें स्टिकर भी एक मिलता है, स्टिकर में काफ़ी सारा डिटेल है, मतलब ये मॉडल कौन सा है, सीरियल इसका क्या है, सेवन पॉइंट सिक्स एम्पियर लेकर के ये रन करेगा, आर थर्टी टू गैस इसमें लगता है, ये भी मेंशन किया, मतलब कंपनी ने काफ़ी सारा डिटेल दे देता है। कोई भी AC रहता है स्प्लिट AC, सभी में इसी तरह का स्टिकर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ आपको देखने को मिलेगा, मतलब स्टेबलाइजर लगाना ज़रूरी नहीं है, इस तरह से कंपनी ने प्रोवाइड किया है। यहाँ स्विंग देख सकते हैं आप, दो तरह का स्विंग आपको, जैसे कि मैंने आप लोग बताया, एक हॉरिजॉन्टल स्विंग आपको देखने को मिलता है, एक वर्टिकल स्विंग मिलता है। दोनों आपको यहाँ पर देख सकते हैं, ब्लैक कलर का देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल स्विंग है जो कि राइट और लेफ्ट हमारा मूव करता है, बाकी सामने वाला हमारा जो है ये वर्टिकल स्विंग है, ठीक है। ऑटो क्लीन का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि ये भी बहुत कमाल का चीज़ होता है। ऑटो क्लीन, इसको प्रेस करिएगा ऑटो क्लीन को तो ऑटोमेटिक आपका अंदर में जो आपका कूलिंग कॉइल रहता है वो साफ़ होना शुरू हो जाएगा। मतलब क्या होगा, उसमें बैक्टीरिया वगैरह रहेगा या कोई तरह का वायरस रहेगा वो ऑटोमेटिक क्लीन करेगा कंपनी, मतलब कंपनी सॉरी आपका AC करेगा। तो ये बहुत बढ़िया मुझे लगा ये भी चीज़। ये बैक साइड में आ चुके हैं, यहाँ पर हमारे सामने ये प्लेट है जो कि इंस्टॉलेशन के द्वारा हम यूज़ करते हैं। देख सकते हो प्लेट किस प्रकार का वो देखने को मिलता है, काफ़ी हेवी प्लेट है और लॉकिंग में बहुत अच्छा तरीके से फिटिंग आता है। मतलब ये आपको देखकर समझ में आएगा इसी तरह से आपका फिटिंग होगा AC भी काफ़ी बढ़िया तरीके से हो जाता है। यहाँ प्लेट को हम लोग निकाल चुके हैं, प्लेट ईजिली हमारा यहाँ पर हैंग होता है, जो कि लॉकिंग सिस्टम देख सकते हो, तीन तरह का लॉक है जिसमें हमारा AC बहुत ही अच्छे तरीके से लॉक हो जाएगा। यहाँ पर ब्लोअर का मोटर जो रहता है वो हमारा इजीली यहाँ पर दिख रहा है कि वाइट कलर का है। बाकी यहाँ पर वायर भी हमें अच्छा बड़ा वायर मिलता है, मतलब इंडोर यूनिट का जो वायर मिलता है भाई। और भी AC में मैंने नोटिस किया बहुत छोटा वायर देता है, लेकिन इसमें बड़ा वायर है।
यहाँ हमारा जो नए ये जो मैं खोल रहा हूँ, यहाँ पर प्रेशर आ रहा है, मतलब इसमें जो नाइट्रोजन रहता है वो सील करके आता है, हवा का प्रेशर टाइप का। तो भाई इसको जब खोलो आप तो धीरे धीरे आपको खोलो, जो भी इंस्टॉलर होते हैं, मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा, क्योंकि एक बैग उसको खोलने से आवाज़ थोड़ा ज़्यादा करता है, तो धीरे धीरे उसका हवा का प्रेशर निकाल दो आप। बाकी जो ड्रेन पाइप है, हमें ड्रेन पाइप भी बहुत ज़्यादा बड़ा मिलता है, ये भी बहुत बढ़िया चीज़ है। आपका डुअल inverter जो एल जी का था उसमें भी बड़ा टाइप का देता है ये। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा इस एसी का सीरीज़ के बारे में, फ्लोरल डिलाइट सीरीज़ है ये, जो कि न्यू मॉडल का है, मुझे बहुत ही कमाल का लगा। थ्री पॉइंट सेवेंटी वन का ही इसका आईएसआर रेटिंग है, मतलब आईएसआर रेटिंग से ही हमारा इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होता है। ड्रेन लाइन का काम काफ़ी कमाल का किया हुआ, बैक साइड का पानी लीकेज का प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो ये भी कंपनी ने बहुत ही बढ़िया तरीके से काम किया, आप देख सकते हो। मतलब बारीकी से काम करने के बाद ही ये एसी हमारा लॉन्च हो चुका। और भाई ये हमारा दो हज़ार जो बाईस चल रहा है इसमें तो कमाल कर दिया, मतलब आने वाले टाइम में भी ये अच्छा तरीके से करेगा। दो हज़ार बाईस के अलावा तेईस भी आ जाएगा, तेईस में भी बहुत अच्छा तरीके से ये रन करेगा, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही कमाल का एसी है। तो ये तो आप लोगों ने समझ लिया। अब आप लोग बताना कन्वर्टेबल फाइव इन वन का ऑप्शन। फाइव इन वन का ऑप्शन मतलब ये है आपका जो हमारा कंप्रेसर है, यहाँ पर फिल्टर है, फिल्टर बहुत ईजिली निकल जाएगा, अभी आप ध्यान दोगे। बाकी मैं आप लोग कुछ और भी चीज़ें बता देता हूँ, यहाँ लॉकिंग आप देख सकते हो। तो जो हमारा फाइव इन वन का जो ऑप्शन है ये मोड, तो इसमें होगा कि आपका कंप्रेसर जो रहता है वो आप ऑटोमेटिक अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। मतलब आपको फोर्टी परसेंट पर रन करवाना है कंप्रेसर को, या फिर सिक्सटी परसेंट में करवाना चाहते हो, या फिर एट्टी परसेंट से, या फिर हंड्रेड परसेंट पे, या फिर वन ट्वेंटी परसेंट पे। वन ट्वेंटी मतलब आपका सौ परसेंट से ज़्यादा उसमें आपका कंप्रेसर हाई स्पीड पे चलेगा और आपका इलेक्ट्रिसिटी भी थोड़ा ज़्यादा आएगा। लेकिन हाँ, अब अगर उसको कम पे चलाइएगा, सिक्सटी परसेंट पे चलाइएगा या फिर एट्टी परसेंट पे चलाइएगा, तो आपका इलेक्ट्रिसिटी हो जो होता है बहुत ही ज़्यादा सेव होगा। तो ये फाइव इन वन का जो मुझे मोड का ऑप्शन लगा भाई, ये बहुत कमाल का ऑप्शन है, इसको आप ज़रूर ज़रूर यूज़ करो, जिससे आपका इलेक्ट्रिसिटी जो रहेगा वो काफ़ी सेव होगा। यहाँ देख सकते हैं आपका कूलिंग कॉइल जो आपने देखा, ये hundred percent copper cooling coil है। यहाँ फिल्टर को देख सकते हैं किस प्रकार से हम लोग लगाया है, इसलिए हमारा लग भी जाता है, इसलिए हमारा ये जो फिल्टर है वो निकल जाएगा। तो ये भी बहुत बढ़िया है, पहले से जो चेंजिंग किया गया है तो ये भी कमाल का चीज़ है कि ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन हाँ, ज़्यादा हाइट पर रहेगा तो आपको फ़िल्टर निकालने में प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पर हमारे सामने है ये आउटडोर यूनिट। आउटडोर यूनिट के सामने भी एक स्टिकर है, स्टिकर में क्या है वो ध्यान से समझे। स्टिकर में क्वांटिटी वन इसमें ऑप्शन लिखा हुआ, बाकी आउटडोर यूनिट इसके अंदर इंस्टॉलेशन किट है, एसेसरीज है, इस तरह का आप लोगों को सारा चीज़ मिलता है। दस फीट का कॉपर पाइप मिलता है, दस फीट का आपको वायर मिलता है, जो कि वायर फोर कोर का मिलता है। तो भाई कॉपर वायर भी बढ़िया है और पाइप भी बढ़िया मिलता है हमें हंड्रेड परसेंट कॉपर का। कूलिंग कॉइल कंडेंसर दोनों आपको हंड्रेड परसेंट कॉपर देखने को मिलता है।
इसके आउटडोर यूनिट के नीचे में वायर हमें मिलता है और ये कमाल का चीज़ जो कंपनी ने प्रोवाइड किया है, जो कि बहुत कम ही एसी में देखने को मिलता है। कम एसी में क्या किसी एसी में शायद मुझे देखा ही नहीं अभी तक। यहाँ पर देख सकते हैं पेरिस आपको देखने को मिल जाता है, जो कि हॉल जो होता है उसको पैक करने के लिए कंपनी देता है अलग से। तो ये मुझे बहुत बढ़िया चीज़ लगता है। और आप डुअल inverter एलजी का लोगे तो उसमें आपको रैपिंग टाइप मिलता है, जो कि हर एसी नहीं देता है। तो ये दोनों बढ़िया बढ़िया कंपनी ने काम किया है भाई, अलग अलग चीज़ दिया है, लेकिन हाँ फ़ायदा है इसमें कस्टमर को। यहाँ देख सकते हैं हमारे पास जो पाइप है ये हाफ का पाइप है, दस फीट का, और क्वार्टर का पाइप है। आप देख सकते हो दोनों पाइप हमें देखने को मिल जाता है और दोनों में फ्लेयर भी बना हुआ, मतलब जो इंस्टॉलर हमारा आएगा उसको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, ईज़िली हमारा मतलब पाइपिंग का भी काम हो जाएगा, ईज़िली टाइट हो जाएगा। क्योंकि क्या होता है ऐसे कि अगर हम उसको फ्लेयर वगैरह बनाते हैं तो समय ज़्यादा लगता है, तो भाई हमारा समय बच रहा है। यहाँ पर एक स्टिकर मिलता है जो कि आउटडोर यूनिट में है। आउटडोर यूनिट में स्टिकर में जो लिखा हुआ रहता है वो जिस तरह से इंडोर यूनिट में सेम उसी तरह से, लेकिन हाँ इसमें कनेक्शन भी दिया हुआ है। अगर आप कनेक्शन को समझ में नहीं आता आप लोगों को तो यहाँ कनेक्शन भी देख सकते हो, ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। और अब अगर गलत कनेक्शन करते हो तो यहाँ पर भी ऑप्शन है, आप इस तरह से गलत कनेक्शन कभी मत करो। आपको जो सही कनेक्शन यहाँ पर बता रहा है कंपनी, बस उसी प्रकार से करोगे तो ईजिली आपका एसी आराम से रन करेगा, कोई इशू नहीं आएगा। यहाँ पर कनेक्शन बोर्ड है हमारे पास, अंदर में हमें कनेक्शन करने के लिए ईजिली मिल जाएगा वायर वगैरह, जिस तरह से हमें कनेक्शन मिलता है। दो तरह का यहाँ पर बल्ब है हमारे सामने, आप देख सकते हो, एक हाफ का बल्ब, एक क्वार्टर का बल्ब। आप देख सकते हैं किस प्रकार से। जो पतला वाला बल्ब मैंने दिखा रहा हूँ नीचे में, वो हमारा डिस्चार्ज बल्ब है जिससे गैस जाता है। ये ऊपर वाला जो बल्ब है ये हमारा सक्शन बल्ब है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ किस प्रकार से इसका बल्ब रहता है। देख सकते हैं इस जगह पे हमारा फ्लेयर का जो पाइप रहता है वो आएगा और नट टाइट होगा उसके ऊपर में। तो इस कुछ इस प्रकार से आप लोगों को देखने को मिल जाता है ये फ्लेयर का गुना। बाकी इसलिए आप टाइट करो। टाइट करने के बाद मैं आप लोगों को एक और चीज़ सजेशन दूंगा, एसी को इंस्टॉल करने के बाद आप ज़रूर से ज़रूर वैक्यूम करें, क्योंकि वैक्यूम करने के बाद कूलिंग बहुत बढ़िया देखने को मिल जाती है। कंडेंसर दिखाना चाहूँगा आप लोगों को, भाई कंडेंसर जो है बहुत हंड्रेड परसेंट कॉपर है। और कॉपर का मतलब यही होता है कि जब भी आपका लीकेज वगैरह कभी भी गलती से कंडेंसर में आ गया, ऐसे तो नॉर्मली नहीं आता है, अगर आ भी गया तो आपका ईज़िली रिपेयर हो जाएगा। इस प्रकार से कॉपर होता है, मतलब कॉपर बहुत ही बेनिफिट वाला चीज़ है। कंपनी इस तरह का काम करने से क्या होता है कि आपका कंपनी जो रहता है वो बहुत बढ़िया अपना नाम बनाता है मार्केट में। और यही चीज़ फ्रेंड्स मुझे आप लोगों को बताना था unboxing के द्वारा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।